नवशकार स्टेज न्यूज आईटी में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ आरती सिर्वे आईए अब बढ़ते ही खबरों की ओर बढ़नगर तहसील के चिचूडिया गाउ में चंबल नदी में बनाया गया था सरकार की मंशा थी कि बारिश का पानी चंबल नदी में रूख सके जिसे नामलपोर वा आसपास के करी 20 से जादा गाउं के क्रामिडों की जमीन सिंचे तो हो वा वाटर लेवल बढ़का वेल भरपूर चले और किसान खेती कर सके जिसके बाद करोड़ों रुपए की राशी खर्च कर स्टाफ डेम बनाया था लेकिन हथ तो तब हुई जब स्टाफ डेम के अंदर पानी को रोकने वाली लोही की एंगल को उल्टा लगा दिया गया जिसके कारण स्टाफ डेम में पानी नहीं रुका वही पानी को रोकने वाले लोहे के प्लेट गाउ में ही पड़े हुए हैं स्टाफ डेम में तीन वर्ष में एक भी बार पानी नहीं रुक पाया अब ऐसे लापरवा ठेकेदार और निर्मान के दौरान देखरे करने वाले शासन के जिम्मेदार अधिकारि रमल नदी पर मुझूद है जहां पर राज सरकार की करड़ो रुपे की 80 को सुविकिर्थ कर जो है यहां पर एक स्टाप डेम का निर्मान किया गया था और इस स्टाप डेम का निर्मान करने की मंसा सरकार की यह थी कि यहां पर पानी रुके बारिस का पानी इस नदी का और ल परियाप्त मात्रा में रूप सके और यहां की जो जमीन है हेती सीचित हो सके उसको लेगा इसका अरिमान किया गया था मांकी आप दे सकते में आपको इस स्टाफ डेम में कड़ो रुपे रासी खर्च हुई है और किस प्रिकार से जो जिम्मेदारियों ने आप लापरवाई की उसके बानगी वह नजारा आपको दिखाता हूं मैं आपको वह नजारा दिखाने के लिए करूआ यह यह आपर स्टा है का यह बिलकूल है निता रुप यह खर गड़िया था शटाफ कि में आपको ब्लूप निरुकते और यह घरने की खत्रा धोब है चैस यहां के जो तराप यह अभे पानी रुपा यह में एकत्वार कई नहीं रुपा था है उजिन संभाग बीरो चीफ फियास खान की रिपोर्ट